Hello friends, welcome back to my channel. जैसे ही सर्दियाँ शुरू होती हैं ना तो पिन्नियाँ खाने का मन करने लगता है, और वो भी घर की बनी हुई पिन्नी हो तो उसका तो मज़ा ही कुछ और है, क्योंकि हम बाज़ार से बनी हुई पिन्नियाँ अगर लाते भी हैं ना तो उनमें वैसा टेस्ट हमें नहीं मिलेगा। पिन्नियाँ बनाने के लिए मैंने यहाँ सारा सामान इकट्ठा कर लिया है। इसमें मैंने 100 ग्राम मगज़ लिए हैं, 250 ग्राम मैंने काजू लिए हैं और 250 ग्राम ही किशमिश है। ये सूखा नारियल है 500 ग्राम। ये मैंने एक किलो बूरा चीनी ली है। आप चाहें तो चीनी को मिक्सी में डालकर दरदरा सा पीस सकते हैं। ये गोंद है 500 ग्राम, जिसे पंजाबी में चीड़ कहा जाता है। 100 ग्राम यहाँ पर मैंने खसखस ली है, इसे पंजाबी में कसकास कहा जाता है। और 250 ग्राम मैंने यहाँ पर बादाम लिए हैं। और यहाँ पर मैंने दो किलो देसी घी लिया है, ये घर का बना हुआ देसी घी है। अगर आप जानना चाहते हैं कि मैंने ये घर पर देसी घी कैसे बनाया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, तो मैं इसके लिए एक अलग से वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। और पिनिया बनाने के लिए जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है गेहूं का आटा। यहाँ पर मैंने दो किलो गेहूं का आटा लिया है। अब दूसरी साइड गैस ऑन करके हमने कढ़ाई रखनी है और उसमें घी डालना है। अगर आप भी ज़्यादा पिन्नियाँ बनाना चाहते हैं तो एक बड़ी कढ़ाई लेना, क्योंकि दो किलो आटा इसमें आराम से भुना जाएगा। अब इस कढ़ाई में मैंने ये देसी घी डाल दिया है। घी मेल्ट हो गया है और अब इसमें हमने आटा डाल देना है। थोड़ा आराम से आटा डालेंगे ताकि घी जो है वो उछल कर बाहर ना आए। अब एक कड़छी की हेल्प से हमने आटे को घी में अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर मैं अपनी सिस्टर की हेल्प से पिनिया बना रही हूँ, क्योंकि पिनिया थोड़ी ज़्यादा थी और दो किलो आटा भूनने में कम से कम सवा से डेढ़ घंटा लग ही जाता है। तो हम दोनों सिस्टर ने ये मिलकर पिनिया बनाई है। तो मेरी सिस्टर एक साइड में अब आटा भून रही है, तो मैं दूसरी साइड जो ड्राई फ्रूट रखा है उससे ग्राइंड कर लेती हूँ। ये जो सूखा नारियल हमने लिया था, मैंने उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं ताकि ये मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से ग्राइंड हो सके। तो एक एक करके सारा सामान हमने ग्राइंड करके रख लेना है। दूसरी साइड आटा भुनता रहेगा और एक साइड में ये सारा सामान जो है वो ग्राइंड करके रख लेंगे। अगर आप अकेले हैं, कोई हेल्प करने वाला ना हो, तो आप सबसे पहले सामान ग्राइंड करके रख लेना और फिर आपने आटा भूनना शुरू करना है, क्योंकि आटा भूनते टाइम इसे लगातार चलाते रहना होता है, नहीं तो ये आटा जो है ना वो कहीं कहीं से जल जाएगा और पिन्नियाँ अच्छी नहीं बनेंगी। इसलिए मैंने अपनी सिस्टर की हेल्प से ये पिन्नियाँ बनाई हैं। वो एक साइड आटा भून रही है और दूसरी साइड मैंने सामान सारा तैयार कर लिया है। इससे टाइम भी सेव हो जाता है और पिन्नियाँ भी अच्छी बनती हैं। तो अगर अकेले हैं तो टेंशन मत लो, आप पहले थोड़ी क्वांटिटी में बना लो, सामान ये सारा जो है वो इकट्ठा करके उसे ग्राइंड करके रख लेना और उसके बाद आप आटा भूनना शुरू करना। यहाँ मैंने किशमिश और बूरा चीनी के अलावा जितना भी सामान था सारा ग्राइंड करके रख लिया है। तो अब दूसरी साइड चलकर देखते हैं कि आटा भूनकर तैयार हुआ है या नहीं। लगभग सवा घंटा हो गया है और आटा भी गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हमने सबसे पहले इसमें चीड़ डालनी है, मतलब कि गोंद को इसमें डालकर भूनना है।
जैसे ही आप गोंद डालेंगे तो आपने फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। जैसे ही आप गोंद डालते हैं आटे में तो आटे से चिड़चिड़ की आवाज़ें सी आने लगेंगी। तो इसका मतलब ये है कि जो गोंद है वो फूल रही है और कम से कम आपको चार से पाँच मिनट इसे हिलाते रहना है और जो गोंद है वो अच्छे से फूल जाएगी। आटा भूनने के बाद आपने फ्लेम को ऑफ़ ही रखना है। जितना भी सामान हमने इसमें डालना है वो फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद ही डालना है, क्योंकि जो आटा होता है ना वो इतना गर्म होता है कि सारा सामान इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगा। चार से पाँच मिनट के बाद जो गोंद को डालने के बाद चिड़चिड़ की आवाज़ें आ रही थी वो आनी बंद हो जाएँगी। तो इसका मतलब ये है कि अब गोंद जो है वो इसमें अच्छे से फूल चुकी है। चीड़ के बाद हमने जो दूसरा इंग्रेडिएंट डालना है, सबसे पहले बूरा चीनी डालेंगे और बाकी जो ड्राई फ्रूट है वो इसके बाद में डालेंगे। तो बूरा चीनी को आपने अच्छे से इसमें पहले मिक्स कर लेना है। तो अब ये चीनी मैंने डाल दी है, अब इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। अभी चीनी को आटे में मिक्स करने में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, तब तक मैं एक बड़े बर्तन में सारा जो ड्राई फ्रूट ग्राइंड करके रखा है उसे इकट्ठा कर लेती हूँ। अब सारी चीज़ों को हमने अच्छे से एक चम्मच की हेल्प से मिक्स कर लेना है। तो अब देखिए यहाँ पर चीनी तो अच्छी तरह मिक्स हो गई है। अब इसमें जो ये हमने ड्राई फ्रूट मिक्स करके रखा है ना, इसमें एक एक चम्मच करके डालते जाएँगे और हिलाते जाएँगे। अब जितना भी सामान हमने इसमें डाला है इसे मिक्स करने में थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर होगी। अगर आपको इजी लगे तो आप इसे नीचे ज़मीन पर रखकर कढ़ाई को इसे अच्छे से मिक्स कर लेना, क्योंकि मैं तो इसे ऐसे ही करने वाली हूँ। थोड़ा सा ज़मीन पर रख कर करेंगे तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो ये देखिए, ज़मीन पर कढ़ाई रखने के बाद जो हाथों से ज़ोर लग रहा है ना, वो भी थोड़ा इजी हो गया है और सारा सामान अच्छे से मिक्स भी हो गया है। अभी इसमें हमने किशमिश नहीं डाली है, क्योंकि पहले आटा ज़्यादा गर्म था तो किशमिश डालने से जल जाती है। तो अब आटा इतना गर्म नहीं है, अब इसमें हम किशमिश डाल सकते हैं। तो देखिए अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और ठंडा होने के बाद ही हम इसकी पिन्नियाँ बनाएँगे। तो अब ये ठंडा हो चुका है, अब इसकी हम पिन्नियाँ बनाकर रख लेते हैं। ये इतनी टेस्टी और हेल्दी पिन्नी बनकर तैयार हुई है। अगर सुबह सुबह एक पिन्नी खा ली जाए ना तो दो से तीन घंटों तक बिल्कुल भी भूख नहीं लगेगी और साथ में कोई वीकनेस भी नहीं फील होगी। अगर आपको किसी भी तरह का सिर दर्द रहता है, कमर दर्द या फिर जोड़ों में दर्द है, तो आप इस तरह की अगर पिन्नी बनाकर खाओगे तो आपको इन सबसे राहत मिलेगी। सुबह सुबह आप बच्चों को भी एक पिन्नी ज़रूर खिलाएँ, क्योंकि उनकी हेल्थ के लिए भी ये बहुत अच्छी है।
तो आप भी जल्दी से इसे ट्राई करें और फिर मुझे बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.